अब हुड्डा साहब को ये लग रहा है, उन, उनके दिमाग में एक चीज़ बैठी हुई है कि मैं जाट नेता हूँ और जाट मुझे वोट देते हैं और बाकी कोई कास्ट तो उनको पूछती भी नहीं है, कोई वोट नहीं दे रहा उनको। संगठन बनाने का पड़ाव हमने पार कर लिया, अब राजनीतिक अभियान की शुरुआत होती है। ये एक ऐसा अभियान होगा जैसा चुनाव प्रचार, जैसा चुनाव ना अपने हरियाणा के इतिहास में पहले कभी देखा होगा, ना मुझे लगता आगे भी किसी पार्टी में इतनी ताकत होगी जो ऐसा चुनाव लड़े। आम आदमी पार्टी ऐसा चुनाव हरियाणा में लड़ने जा रही है। नब्बे की नब्बे विधानसभा सीटों पर अपने दम पर चुनाव लड़ेंगे। हर विधानसभा में, मैं कह रहा हूं हर गांव में हमारी इक्कीस मेंबर की कमेटी है, ना कांग्रेस की है ना बीजेपी की है। इनेलो और जेजेपी को तो भूल जाइए।
SYL पे क्या स्टैंड रहेगा? और मुख्यमंत्री ने जैसे कल प्रधानमंत्री से मुलाकात की, पंजाब के सीएम को लेटर लिखा, उससे क्या?
ये जानने में क्या हर्ज है कि किस जाति के कितने लोग किस प्रदेश में कहां रह रहे हैं, ये जानकारी इकट्ठा करने में क्या हर्ज है? बीजेपी क्यों नहीं करना चाहती? जिस हमें ये जानने का हक तो है कि देश की सामाजिक संरचना कैसी है, क्या है, कितने लोग कहां रहते हैं।
हमारे साथ हैं आम आदमी पार्टी के नेता Anurag Dhanda जी। आज उन्होंने वर्कर मीटिंग ली, उन्हीं से बात करते हैं कि जो तीन दिन का हरियाणा का प्रवास था संदीप पाठक जी का, उन सार उन उन सब की टीम ने कितने हरियाणा के गांव नाप दिए और कितने परिवारों तक अब तक संपर्क किया?
देखिए, ये एक बहुत बड़ा पड़ाव जिस पर आम आदमी पार्टी हरियाणा में पहुंच गई है। पहले हमारी कोशिश थी कि संगठन बनाएं, गांव-गांव तक संगठन बनाएं। साढ़े सात हजार गांव और वार्ड के अंदर आम आदमी पार्टी ने अपना संगठन पूरा कर लिया और उसको पूरा करने के बाद हर गांव में इक्कीस इक्कीस मेंबर की कमेटी बनाने के बाद, हर गांव में एक ग्राम सचिव बनाने के बाद, अब संदीप पाठक जी हर लोकसभा में जाके अपने पदाधिकारियों कार्यकर्ताओं से संवाद करके उनको आगे की रणनीति समझा रहे हैं। ये तीन दिन के प्रवास के दौरान डॉक्टर संदीप पाठक सारी दस की दस लोकसभा के कार्यकर्ताओं से मिलेंगे, पदाधिकारियों से मिलेंगे और उनको ये सारी जानकारियां देंगे कि अब आगे अभियान कैसे चलेगा। संगठन बनाने का पड़ाव हमने पार कर लिया, अब राजनीतिक अभियान की शुरुआत होती है। ये एक ऐसा अभियान होगा जैसा चुनाव प्रचार, जैसा चुनाव ना अपने हरियाणा के इतिहास में पहले कभी देखा होगा, ना मुझे लगता आगे भी किसी पार्टी में इतनी ताकत होगी जो ऐसा चुनाव लड़े। आम आदमी पार्टी ऐसा चुनाव हरियाणा में लड़ने जा रही है जैसा इतिहास में कभी हुआ नहीं।
नहीं, वो अपने दम पर लड़ेगी या अलायंस भी हो सकता है?
नब्बे की नब्बे विधानसभा सीटों पर अपने दम पर चुनाव लड़ेंगे। हर विधानसभा में, मैं कह रहा हूं हर गांव में हमारी इक्कीस मेंबर की कमेटी है, ना कांग्रेस की है ना बीजेपी की है। इनेलो और जेजेपी को तो भूल जाइए। इतना बड़ा संगठन, इतना मजबूत संगठन आज तक हरियाणा में किसी पार्टी का नहीं हुआ और आज भी ओपन चैलेंज है। कोई भी पार्टी साथ बैठ के गांव का नाम बताएं, वो अपने लोगों के नाम बताएं, वहां कौन कार्यकर्ता है, हम अपने लोगों के नाम बताते हैं। ये खुली चुनौती है। ऐसा संगठन इसी संगठन के आधार पे, उन मुद्दों के आधार पे जिसमें खट्टर सरकार पूरी तरह से फेल रही, जिसमें कांग्रेस पच्चीस साल हरियाणा में राज करने के बावजूद कोई अच्छा काम नहीं कर पाई, ना स्कूल अच्छे हुए, ना अस्पताल अच्छे हुए, ना बिजली चौबीस घंटे, ना पानी मिलता है, ये सारी दिक्कतें लोगों की दूर करने के लिए आम आदमी का राज आना बहुत ज़रूरी है। उस आम आदमी का राज लाने के लिए, उस आम आदमी की चौधर लाने के लिए ये लड़ाई 2024 की लड़ रहे हैं।
पांच राज्यों में अब चुनाव है, आम आदमी पार्टी भी लड़ रही है, तो आपको क्या लगता है क्या रहेगा?
आम आदमी पार्टी बहुत सारी जगहों पे चुनाव लड़ रही है और पूरी मजबूती से कई प्रदेशों में हम चुनाव लड़ रहे हैं। वहाँ भी संगठन निर्माण करके जहाँ जितनी ताकत हमारी है पूरी ताकत के साथ चुनाव लड़ेंगे। मुझे उम्मीद है कि लोग इस नई विचारधारा को अब अलग-अलग प्रदेशों में अपनाएंगे। अब हरियाणा को लेके जहाँ तक सवाल है, जैसे इन प्रदेशों के चुनाव निपट जाएंगे उसके बाद पार्टी का पूरा कंसंट्रेशन हरियाणा के चुनाव पर होने वाला है, क्योंकि हमारी पुरजोर ये कोशिश है और हमारा पूरा आत्मविश्वास है कि दिल्ली और पंजाब के बाद तीसरी सरकार आम आदमी पार्टी की हरियाणा में बनने जा रही है। ये एक ऐसा कॉरिडोर होगा कि महिलाएं दिल्ली से बस में बैठेंगी और पंजाब तक फ्री में सफ़र कर पाएंगी। 24 घंटे बिजली इस पूरे कॉरिडोर में मिला करेगी। ये सारी मूलभूत सुविधाएं, किसी को स्कूल अच्छे देखने हो, अस्पताल अच्छे देखने हो, तो दिल्ली से लेकर पंजाब तक शानदार स्कूल और अस्पतालों की व्यवस्था स्थापित कर पाएंगे। ये हमारा एक सपना है।
तो इन पांच राज्यों के चुनावों का असर हरियाणा पे आपने कहा पड़ेगा, तो हरियाणा की राजनीतिक दशा दिशा दोनों बदलेगी।
देखिए, हरियाणा में अब किसी चुनाव का कोई असर नहीं पड़ने वाला। हरियाणा में अब एक ऐसी लड़ाई शुरू हो गई है जिसमें आम आदमी एक तरफ खड़ा है और सारी पॉलिटिकल पार्टियां, सारे नेता दूसरी तरफ खड़े हैं। हमें नेताओं से, पार्टियों से कोई डर नहीं है। सिर्फ चुनाव निशान झाड़ू का होगा, सिर्फ चुनाव निशान आम आदमी पार्टी का होगा। हम नहीं लड़ रहे ये चुनाव, ये हरियाणा के आम लोग ये चुनाव लड़ रहे हैं। और जब जब आम लोग चुनाव लड़ते हैं तो उनके सामने ये पॉलिटिकल पार्टियां, पॉलिटिकल नेता नहीं ठहर पाते।
आपने कहा ये सारी सुविधाएं हरियाणा के लोगों को मिलेंगी जो दिल्ली और पंजाब के लोग ले रहे हैं। SYL पे क्या स्टैंड रहेगा? और मुख्यमंत्री ने जैसे कल प्रधानमंत्री से मुलाकात की, पंजाब के सीएम को लेटर लिखा, उससे क्या किस रूप में देखा?
देखिए, मैं तो ये कहूंगा कि अगर खट्टर साहब गए ही थे, प्रधानमंत्री से मिले ही थे, मैंने तस्वीरें देखी, तो मैं जानना चाहता हूं कि क्या उन्होंने पूछा कि 2019 में मोदी जी हरियाणा में आए थे तो उन्होंने ये कहा था कि पाकिस्तान हमारे हक का पानी बह के जा रहा है, पंजाब का, हरियाणा का, राजस्थान का, मैं वो पानी रोकूंगा और हरियाणा के किसानों को, राजस्थान के किसानों को वो पानी दूंगा। तो क्या खट्टर साहब जब गए थे कल मोदी जी के पास, पूछ के आए कि नहीं आए कि दुश्मन देश आज ज्यादा प्यारा हो गया, पाकिस्तान ज्यादा प्यारा हो गया पंजाब, हरियाणा, राजस्थान से? पाकिस्तान का पानी रोक के मोदी जी कब पंजाब को, हरियाणा को, राजस्थान को देंगे? खट्टर साहब को यह पूछ के आना चाहिए था।
आप जातीय जनगणना की बात पूरे देश में चल रही है, इस पे आपका क्या कहना है?
देखिए, इसमें कोई हर्ज नहीं है। जब आप जनगणना करते हैं, जब हम, तो उसमें 100 सवाल पूछते हैं, आपकी इनकम कितनी है, आपके बच्चे कितने, आपने वैक्सीन दी कि नहीं दी, 100 तरह की जानकारी इकट्ठी करते हैं। इतनी बड़ी एक्सरसाइज पूरे देश में होती है। ये जानने में क्या हर्ज है कि किस जाति के कितने लोग किस प्रदेश में कहाँ रह रहे हैं, ये जानकारी इकट्ठा करने में क्या हर्ज है? बीजेपी क्यों नहीं करना चाहती? जिस हमें ये जानने का हक तो है कि देश की सामाजिक संरचना कैसी है, क्या है, कितने लोग कहाँ रहते हैं। इसमें मुझे नहीं लगता कि कोई गलत चीज है। अगर भारतीय जनता पार्टी ये नहीं करना चाहती तो इसका मतलब उनके मन में कुछ काला है।
जातीय इसके बाद जातीय समीकरण की बात करें तो भूपेंद्र हुड्डा ने कहा कि मैं चार कास्ट के अलग अलग लोगों को डिप्टी सीएम बनाऊंगा। दस साल पहले रह गए तब नहीं बनाया।
देखिए, वही है कि वो ख्याली पुलाव बनाने से तो कुछ होता नहीं है। अब हुड्डा साहब को ये लग रहा है, उन, उनके दिमाग में एक चीज़ बैठी हुई है कि मैं जाट नेता हूँ और जाट मुझे वोट देते हैं और बाकी कोई कास्ट तो उनको पूछती भी नहीं है, कोई वोट नहीं दे रहा उनको, तो उनके दिमाग में ये चीज़ बैठ गई है। तो इसी गलत फहमी में उन्होंने ये कह दिया कि भाई डिप्टी सीएम इस जाति का बना देंगे, उस जाति का बना देंगे। छत्तीस जातियां हैं, छत्तीस डिप्टी सीएम बनाएंगे क्या? दूसरा, उनका ये जो गलत फहमी है ये भी इस चुनाव में दूर कर देंगे। जाट समाज भी उनसे हट चुका है, उनकी अपनी जाति के लोग उनको इसलिए वोट नहीं देना चाहते क्योंकि वो जात के नाम पे राजनीति कर रहे हैं। काम चाहिए, काम की राजनीति करो। खट्टर साहब बीजेपी जात की राजनीति कर रही थी, कांग्रेस पार्टी जात की राजनीति कर रही है। क्यों करते हैं ये ऐसा? कभी सोचा आपने कि ये जाति के नाम पे वोट क्यों बटोरना चाहते हैं? ये जाति के नाम पे इसलिए वोट बटोरना चाहते हैं, अच्छे स्कूल बनाना इनके बस की बात नहीं, अच्छे अस्पताल बनाना इनके बस की बात नहीं, चौबीस घंटे बिजली देना इनके बस की बात नहीं, पानी घर घर पे देना इनके बस की बात नहीं, अच्छे रोड नहीं बना सकते, बेरोजगारी दूर नहीं कर सकते, हरियाणा की किसानों को अच्छे दाम नहीं दे सकते, कुछ नहीं है इनके बस का। काम करना बस का नहीं है। काम की राजनीति अरविंद केजरीवाल करते हैं, इसलिए जात पात से उसको काटना चाहते हैं। लेकिन काम की राजनीति जब होती है, जब स्कूल बनते हैं तो हर जाति का बच्चा उसमें जाता है, जब अस्पताल बनते हैं तो हर जाति का व्यक्ति उसमें इलाज कराता है। तो हम काम की राजनीति करते हैं, उसी राजनीति के आधार पर हरियाणा में पूरे बहुमत की सरकार बनाएंगे।
ढांडा जी, आप खुद एक बहुत बड़े पत्रकार रहे हैं, बड़े चैनलों में आपने काम किया है। पिछले दिनों सरकार ने डिजिटल पॉलिसी की घोषणा की, पेंशन की बढ़ोतरी की घोषणा की। आपकी सरकार आती है तो आप अपनी बिरादरी के लिए क्या करवाएंगे?
देखिए, बहुत अच्छा प्रावधान होना चाहिए। आज जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी जर्नलिज्म को ख़त्म कर रही है और नौ साल बीत जाने के बाद जर्नलिस्ट के लिए पॉलिसी बना रही है, तो ये नौ साल पहले क्या कर रहे थे? सो रहे थे? ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था। जिस तरीके का योगदान आ, आ, समाज में नेता देते हैं, उसी तरीके से पत्रकार भी गरीब की आवाज़ उठाने का काम करते हैं। जिस तरीके से एक न्यूट्रल जर्नलिज्म को ख़त्म करने की भारतीय जनता पार्टी साजिश कर रही है पूरे देश के अंदर, वो शर्मनाक है। हमें लगता है कि एक स्वतंत्र जर्नलिज्म के लिए, स्वतंत्र पत्रकारिता के लिए जगह होनी चाहिए देश में।
आप खुद आम आदमी पार्टी के हरियाणा के पॉलिट ब्यूरो के सदस्य हैं। जब घोषणा पत्र बनेगा तो आपको लगता नहीं वेज आयोग की रिपोर्ट है कि उसको लागू करवाना चाहिए? वो लागू होने के बाद शायद पत्रकारों को किसी और चीज़ की जरूरत ही ना रहे।
सिर्फ वहां तक सीमित नहीं रहेंगे, उसके आगे भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो समय समय पे हम लोगों के बीच में चर्चा होती रहती है। हमें लगता है कि समाज के हर वर्ग को उनके ज़रूरत के मुताबिक सुविधाएं देना सरकारों की जिम्मेदारी है। टैक्स इसीलिए कलेक्ट करते हैं कि हम उसको जिसको जहां जिस चीज़ की ज़रूरत है उसको वो पहुंचाया जा सके। और आ, सामाजिक सुरक्षा होना बहुत ज़रूरी है। आप भारतीय जनता पार्टी जैसी पार्टी से उम्मीद कर रहे हैं जिसने कर्मचारियों की जो चौंतीस पैंतीस साल सरकार में काम करता है उनकी ओल्ड पेंशन स्कीम जिसने ख़त्म कर दी हो, जो उसका विरोध करते हैं ओल्ड पेंशन स्कीम को लागू करने का, उस पार्टी से ये उम्मीद करना कि वो आपको सामाजिक सुरक्षा मुहैया करा पाएंगे, ये बेमानी मुझे लगता है। मुझे लगता है बहुत सारी योजनाएं हैं जिन पे काम किया जा सकता है, आयोग की रिपोर्ट लागू करने के साथ साथ और भी कई सारे चीज़ें हैं, क्योंकि मैंने खुद काम किया है इसलिए मैं जानता हूं कि बहुत सारी और अच्छी चीज़ें हो सकती हैं।
तो ये थे आम आदमी पार्टी के सीनियर लीडर Anurag Dhanda, जिन्होंने हरियाणा की राजनीतिक दशा और दिशा के बारे में खुलकर चर्चा की। हरियाणा तक के लिए सिरसा से बलजीत सिंह।